हेलो एवरीवन, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल YT SIKSHA में स्वागत है। आज की वीडियो में हम 23 दिसंबर के जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं वो सभी कवर करेंगे। तो चलिए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं और आज का फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि अमेरिका ने भारत में किसे लीजन ऑफ मेरिट पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो उसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लीजन ऑफ मेरिट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, भारत के पीएम नरेंद्र मोदी को। अच्छा, मोदी जी के अलावा ये पुरस्कार दो और लोगों को मिला। तो सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया के वर्तमान प्रधानमंत्री at present PM Scott Morrison को और जापान के पूर्व पीएम, जापान के पूर्व पीएम शिंजो आबे को ये पुरस्कार मिला है। अच्छा, अगर शिंजो आबे जापान के पूर्व प्रधानमंत्री हैं तो जापान के वर्तमान प्रधानमंत्री कौन है? जापान के एट प्रेजेंट पीएम है योशिहिडे सुगा। याद रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जापान के वर्तमान प्रधानमंत्री हैं योशिहिडे सुगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रतिवर्ष किस दिन को राष्ट्रीय गणित दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, 22 दिसंबर को हर साल राष्ट्रीय गणित दिवस के रूप में मनाया जाता है। अच्छा, ये किसकी याद में? ये श्रीनिवास रामानुजन, श्रीनिवास रामानुजन की याद में ये दिवस हर साल 22 दिसंबर को मनाया जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि विश्व बैंक ने ease of doing business report 2020 जारी की है, उसमें भारत को कौन सी रैंक मिली है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, 63 रैंक मिली है भारत को। अच्छा, भारत को 2019 में कितनी रैंक मिली थी? 2019 में मिली थी 77 रैंक, यानी कि इस साल भारत ने 14 अंक की बढ़ोतरी करी है। कितने? 14 अंक की बढ़ोतरी करी है। अच्छा, अगर भारत को तिरसठ रैंक मिली है तो नंबर वन पर कौन है? तो नंबर वन पर है न्यूजीलैंड। कौन? न्यूजीलैंड। और नंबर टू पर कौन है? नंबर टू पर है सिंगापुर। सिंगापुर। और सिंगापुर 2019 में भी नंबर टू था और न्यूजीलैंड 2019 में भी नंबर वन ही था। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि भारत ने कोलोन मुक्केबाजी विश्व कप में कुल कितने पदक जीते हैं? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, कुल नौ पदक जीते हैं, जिसमें कि तीन गोल्ड मेडल, दो सिल्वर मेडल और चार ब्रॉन्ज मेडल। अच्छा, ये विश्व कप हुआ कहाँ पर था? ये विश्व कप हुआ था आपका जर्मनी में। जर्मनी में। अगर तीन गोल्ड मेडल की बात की जाए तो किस किस ने जीते हैं? तो तीन गोल्ड मेडल जीते हैं आपके सिमरनजीत कौर ने साठ किलोग्राम वर्ग में, सिमरनजीत कौर साठ किलोग्राम वर्ग, मनीषा सत्तावन किलोग्राम वर्ग और अमित पंघाल बावन किलोग्राम वर्ग। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि ओएनजीसी ने भारत का आठवां हाइड्रोकार्बन उत्पादन बेसिन कहाँ खोला है? तो उसका सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी, पश्चिम बंगाल के अशोकनगर में।
पश्चिम बंगाल के अशोकनगर में ओएनजीसी ने भारत का आठवां हाइड्रोकार्बन उत्पादन बेसिन खोला। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि बिहार राज्य का पहला ग्लास ब्रिज किस शहर में बनाया गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, राजगीर में बिहार राज्य का पहला ग्लास ब्रिज बनाया गया। अच्छा, बिहार की बात हो रही है तो पता होना चाहिए आपको कि बिहार के मुख्यमंत्री कौन है? नीतीश कुमार बिहार के मुख्यमंत्री हैं और ये बाईसवें नंबर के मुख्यमंत्री हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की पहली homeopathy health care mobile application किस कंपनी ने लॉन्च की है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए हैश लैब। हैश लैब ने भारत की पहली homeopathy health care mobile application launch की है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the most promising business leader of Asia सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी विवेक तिवारी को the most promising business leader of Asia के सम्मान से सम्मानित किया गया है। तो चलिए नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन है हमारा कि विरासत अभियान को किस राज्य की सरकार ने शुरू किया है? तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश सरकार ने विरासत अभियान को शुरू किया है। अच्छा, उत्तर प्रदेश से याद रखना कि उत्तर प्रदेश में ही भारत का पहला चमड़ा पार्क भी बनने जा रहा है। भारत का पहला चमड़ा पार्क भी उत्तर प्रदेश में बनने जा रहा है। उत्तर प्रदेश में कहाँ पर? उत्तर प्रदेश के कानपुर शहर में। और उत्तर प्रदेश की गवर्नर कौन है? उत्तर प्रदेश की गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। कौन? आनंदीबेन पटेल उत्तर प्रदेश की गवर्नर है। और उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? योगी आदित्यनाथ। योगी आदित्यनाथ। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस देश की होकर संस्कृति को सांस्कृतिक विरासत की सूची में शामिल किया गया है? तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी सिंगापुर। सिंगापुर की होकर संस्कृति को सांस्कृतिक विरासत में शामिल किया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय दूरसंचार कौशल उत्कृष्ट पुरस्कार के पहले विजेता कौन बने? तो सही आंसर है ऑप्शन ए श्रीनिवास कर्णम को पहला विजेता बनाया गया। अच्छा, अगर दूसरे विजेता की बात आए तो दूसरे विजेता होंगे आपका सुब्रत कर। याद रखना इस पुरस्कार के दूसरे विजेता हैं सुब्रत कर। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन है हमारा कि बिहार राज्य के नए डीजीपी के पद पर किस वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी को नियुक्त किया गया है? तो इसका सही आंसर होगा option C S K Singhal Bihar के नए डीजीपी बन गए हैं। तो ये थे हमारे 23 दिसंबर के मोस्ट इंपोर्टेंट Current Affairs. उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपको वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you.